हाँ जी तो आज के वीडियो के अंदर है हमारे पास में दो फ्राइपेंज जिसके अंदर एक है Hawkins Futura का Hard Anodized Fry Pen और दूसरा है Hawkins Pro Series का एक टिपलाई स्टेल स्टेल फ्राइपेंज अगर कुछ इस टाइप का एक पैंज सर्च कर रहे हैं इसके अंदर कोई भी चीज आप कुप करें उसके बर्न होने के चांस काफी है तक कम रहें साथ-जाथ 100% food grade भी हो तो यह दो option जो मैं आपको दे रहा हूँ यह काफी अच्छे option हो सकते हैं आपके लिए step by step इन दौनों frypens का पूरा complete detail review करने वालों इन दौनों की rates के अंदर क्या difference मिलता है साथ-साथ क्या-क्या thickness आपको देखनों को मिलती है और क्यों यह product आपके लिए value for money रहने वाले हैं इसकी पूरी complete जानकरी के लिए इस वीडियो के end तक मेरे साथ में बने रहे हैं अब जैसा मैंने आपको इस टाइट्रिंग में बताया था कि यह जो product है 100% food grade रहने वाला है अब 100% food grade कैसे हैं सबसे पहले तो यहाँ पर इस frypens का base metal है वह है aluminum अब aluminum जैसे mind के अंदर आता है तो आपको ऐसा लगया कि फूट grade नहीं होता और एक चीज और hard anodized होने के बाद में कोई भी cookware steel की तरह सकत हो जाता है अगर माल लीजे आपके हाथ से यह frypens नीचे गिरता है तो इसके अंदर dent वगयरा आने के chance काफी अब तक कम रहते हैं आप इसके ओपर easily किसी भी तरह का कोई भी metal spoon वगयरा चला सकते हैं इसके अंदर भी कोई भी tension नहीं है जो layer इतनी सकत होती है काफी लंबे time तक बरकरार रहती है अब यहां पर सबसे पहले depend करता है कि यह जो frypens हम purchase कर रहे हैं उसकी thickness कितनी है 4.06 mm के साथ में यह frypens आपको देखनों को मिलता है अब इतनी अच्छी thickness होने के कारण जो भी चीज आप इसके अंदर cook करने वाले हैं उसके burn होने के chance भी काफी अदक कम रहेंगे इसकी वज़े से इसके अंदर non sticky features भी आते हैं मतलब काफी कम oil के अंदर आप easily cooking कर सकते हैं aluminium based metal होने की वज़े से जो भी चीज आप इसके अंदर cook कर रहे हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से cook होने वाली है because यहां पर इसके अंदर evenly heat distributed होती है मतलब जितना इसका frypens का पैंदा गरम होगा उतना ही यह frypens आपका side से गरम होता है साथ अगर बात करें build quality की तो यहां पर इसकी build quality वाकि में काफी अच्छी देखनों को मिलती है इसके handle को 2 repeats लगाकर बहुत ही अच्छी तरीके से कसा गया है ताकि इसके अंदर काफी लंबे time तक किसी भी कोई भी complain ना सके यहां पर handle आपको backlight का stay cool देखनों को मिल जाता है और कुछ इस तरीके की design है आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की design है ताकि easily मान लीजिए कोई चीज आपको pour करनी है तो easily आप pour कर सकें आपके हाथ मान लीजिए oily है तो आपके हाथ से slip ना हो जाए यह pan मेरे पास में 24 cm के अंदर available है इसके अलावा आपको 17 cm to 30 cm तक के काफी सारे different size देखनों को मिल जाते हैं इसके अलावा यहां पर यह जो fry pan आप चाहें तो with lid purchase कर सकते हैं और आप चाहें तो without lid भी purchase कर सकते हैं और अगर बात करें रेट की तो 1250 मतलब 1250 रुपे की रेट में यह 24 cm का fry pan आपको देखनों को मिल जाते हैं अब बात करते हैं हमारे next pen की जो की ओकी प्रो सिरिस का यह triple A stainless steel fry pan यह जो fry pan आपको with lid देखनों को मिलता है आप देख सकते हैं यहां पर lid के साथ में हमको देखनों को मिल जाते हैं आप 360 degree view देख लीजिए इसका पूरा complete जो looking या कुछ इस तरीके की हैं जहां पर जो still use में लिया गया है आप देख सकते हैं अंदर की तरह पूरा complete mat finishing देखनों को मिलती हैं और outer आपको shinier still देखनों को मिलता हैं Inner side में जो still दी गई है वो 304 grade की 100% food grade still मिलती हैं और outer side के अंदर आपको 430 grade की magnetic induction friendly steel मिलती हैं इसकी वज़े से जो fry pan है gas, induction, ceramic, halogen इन सभी cooktop पर काफी easily चल जाता हैं इन दौनों steel की layers की बीच में आपको pure aluminium की core मिलती हैं मतलब बहुत ही अच्छी घासी aluminium की sheet देखनों को मिलती हैं इसकी वज़े से इस fry pan के अंदर भी जो भी चीज आप पकाते हैं जो भी चीज आप को करते हैं उसके चिपकने के chance काफी अद तक कम रहते हैं साथ जाद जो भी आप खाना पका रहे हैं वो stainless steel में पकने वाला है तो यह जो है 100% food grade pan भी है साथ जाद एक चीज और यहां पर इस fry pan की build quality हो वागई में काफी अच्छी है अगर बात करें thickness की तो यहां पर जो back side के अंदर thickness mention की जाती है Hawkins और Futura के हर product की तो यहां पर भी back side में mention की गई है कि यहां पर 3 mm thickness के साथ में यह pen आपको देखने को मिल जाता है आप इतनी thickness और triple A होने की वज़े से जो भी चीज आप इसके अंदर cook करने वाले हैं उसके burn होने के chance काफी अद तक कम रहने वाले हैं और साथ ही साथ यहां पर इसके handle को बहुत अच्छी तरीकी से 2 repeats लगा कर कसा गया है इसके वज़े से handle के अंदर किसी भी कोई भी complaint नहीं आएगी और बात करें यहां पर जो handle दिया गया है यह जो handle होलो handle है मतलब इसके अंदर air है इसके वज़े से कुल handle भी है और इसकी जो design है वो कुछ इस तरीके की है मतलब round shape का handle नहीं अगर यह बिल्कुल round होता आप देख सकते हैं यहां पर यह flat दिया गया है और यहां से थोड़ा सा triangle बनाया है इसकी वज़े से हाथों पर बहुत अच्छी तरीके से grip बनाता ही है माल लेजे आप कोई चीज पॉर करने हैं तो easily पॉर कर सकते हैं अगर आपके हाथ के इंदर oil लगावाए जैसा मैंने आपको इस वाले hard anodized stripe end के बारे में बताया था जैसे माल लेजे हाथों में oil है थोड़े से हाथ हमारे चिप चिप हैं तो भी हमारे हाथ से skid नहीं करेगा slip नहीं मारेगा Hawkins आथ बहुत सोच समझ कर इसके handle को design किया है साथ ही साथ यहाँ पर जो इसकी किनोर है वो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की है कि माल लेजे कोई चीज आपको बहार निकालनी है कोई चीज पार करनी है तो एक बहार बनेगी इदर उदर नहीं गिरेगा तो यहाँ पर इस्टेल इस्टेल की lid देखनों को मिल जाती है बहुत एच्छी तरीके से fit हो जाती है आप लिड कुकिंग करते हैं तो इससे अफायदा यह भी है कि बहुत ही जल्दी आपकी कुकिंग होती है मेरे पास में यह जो fry pen at a time 22 cm साइज में available है इसके अलाव आपको 24 cm 26 cm वाला साइज भी देखनों को मिलता है और यहाँ पर 22 cm वाले fry pen की हमार भी mention की गई है 2200 मतलब 2200 रुपे और around 10% के आज पास less करने के बाद में 2000 रुपे की rate के अंदर यह pen आपको देखनों को मिल जाता है साथ इसाद 5-year की warranty इस pen पर भी आपको देखनों को मिल जाएगी साथ इसाद हमारे जो दोनों पैने वो dishwasher safe भी है तो आप इस चीज के अंदर भी बिलकुल निश्चेंत रह सकते हैं और दोनों पैन्स का जैसे मैं आपको बताया है बहुत अच्छे discount का link आपको इसी वीडियो के description दे रहा हूँ आप easily इन्हें वहाँ से purchase कर सकते हैं और इस टाइब की वीडियो मैं लोकेश आपको लोग लिए time to time लेके आता रहता हूँ जिससे आपको value for money product बिल सके तो please मेरे साथ ने मने रहें वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को like and share कर दीजेगा Thank you very much जय हिन जय भारत